आज हम हिंदी साहित्य के इतिहास में रीतिकाल की जो काव्य धारा है रीतिबद्ध रीतिबद्ध के महत्वपूर्ण प्रश्न पढ़ेंगे। देखिए, किस रचना को छंदों का अजायब घर कहा जा सकता है? रामचंद्रिका। यह प्रश्न ऐसा है, बहुत बार आ चुका है, ठीक है। केशव रीति काव्य के प्रथम आचार्य माने जाते हैं। इन्हें हिंदी तथा संस्कृत का बहुत अच्छा ज्ञान था। ये संगीत, धर्मशास्त्र, ज्योतिष एवं राजनीति के भी ज्ञाता थे। इनके प्रसिद्ध ग्रंथ हैं रसिक प्रिया, रतन बावनी, वीर सिंह देव चरित्र, जहांगीर जस चंद्रिका, नखशिख छंदमाला, कवि प्रिया, विज्ञान गीता तथा रामचंद्रिका। रामचंद्रिका को छंदों का अजायब घर कहा जा गया है। किस, ठीक है। रसिक प्रिया, कवि प्रिया और छंदमाला रीति ग्रंथ है, जिनमें क्रमशः नौ रस, अलंकार और छंदों का निरूपण किया गया है। रामचंद्रिका में रामकथा का प्रबंधात्मक वर्णन है, जबकि रतन बावनी, वीर सिंह देव चरित्र और जहांगीर जस चंद्रिका आश्रयदाताओं के प्रशस्ति विषयक प्रशस्ति विषयक ग्रंथ हैं। विज्ञान गीता में आध्यात्मिक विषय को प्रस्तुत किया गया है तथा नक्शिक से नक्शिक में परंपरागत उपमानों से सहायता से राधा के विभिन्न अंगों का, मतलब इसमें तो राधा के विभिन्न अंगों का वर्णन किया है, और रामचंद्रिका में तो जैसे कि इसके नाम से पता चल रहा है राम के बारे में वर्णन किया है, श्री राम के बारे में। विज्ञान गीता, वीर सिंह देव चरित्र, जहांगीर जस चंद्रिका, रतन बावनी, रामचंद्रिका प्रबंध काव्य, ये प्रबंध काव्य है, जबकि रसिक प्रिया, कवि प्रिया तथा नक्शिक मुक्त काव्य है, मुक्त काव्य, ठीक है। रामचंद्रिका जिसको छंदों का अजायब घर कहा गया है, वो किस, इसके कवि कौन है? केशवदास। ये देखिए फिर से प्रश्न वही है कि केशव है इसके कवि। कवि प्रिया के रचनाकार का नाम बताइए। केशव। हिंदी की रस रीति परंपरा का प्रथम ग्रंथ है कौन सा है? रसिक प्रिया केशवदास द्वारा। हिंदी की रस रस रीति परंपरा का पहला ग्रंथ कौन सा है? रसिक प्रिया, केशव द्वार, केशवदास इसके कवि हैं। विज्ञान गीत के लेखक हैं केशवदास, ठीक है। विज्ञान गीत की रचना की है केशवदास ने। फिर से वही प्रश्न है कि विज्ञान गीत की किसने रचना की है? केशवदास ने। जस चंद राज जहांगीर जस चंद्रिका रचनाकार कौन है? आचार्य केशवदास। ये एक ही कवि हैं, आचार्य केशवदास ही, ठीक है। इनमें से कौन सा ग्रंथ केशव का नहीं है? भाषण, भाषा भूषण नहीं है, बाकी सभी केशवदास जी के ग्रंथ हैं, ठीक है। भाषा भूषण महाराज जसवंत सिंह का ग्रंथ है। यह एक अलंकार विषय ग्रंथ है, मतलब अलंकारों पर आधारित ग्रंथ है, अलंकार ज़्यादा है इसमें, अलंकृत भाषा है। शेष रचनाएं केशवदास की हैं। भाषा भूषण चंद्रा चंद्रालोक शैली में लिखा हुआ दो से बारह दोहों का ग्रंथ है, जिसे पांच प्रकाशों में विभक्त कर प्रस्तुत किया गया है। इनमें से कौन सी कृति केशवदास की नहीं है? अनेकार्थ मंजरी नहीं, बाकी सभी केशवदास की रचनाएं हैं, ठीक है। बार भाषा बो बोल न जाने जिनके कुल के दास, यह कथन किस कवि का है? केशवदास जी का है, ठीक है।
भाषा बोलने जाने ही जिनके कुल के दासा दास, ते ही भाषा कविता करी जड़मती केशवदास। जड़मती अर्थात मूर्ख बुद्धि। वे अपने आप को बता रहे कि मैंने इस तरह से रचना की है, थोड़ा सा अपने बारे में उन्होंने लिखा है यहाँ पर। हिंदी साहित्य में निम्नलिखित पंक्तियाँ किसके द्वारा लिखी गई हैं? जदपि सुजाति सुलक्षणी सुवर्ण शरत सुवर्त, किसके द्वारा? केशवदास जी के द्वारा। ये देखिए दो पंक्तियाँ, ठीक है। आज के लिए बस इतना ही।